खटना करम है संजीब के बारे संजीब की मौद पर क्या प्रत करी आपके स्वरगी श्री ब्रंद दुवेदी हत्या कांड में संजीब महशुरी को लोग ये जो लखनवू नयाले के जोहरा आजीवन कारावास की सजादी गई थी स्वरगी श्री ब्रंद दुवेदी प्रदेश के पूर्व मंत्री थे एक कदावर नेता थे उनका प्रदेश में एक कद्था इस्थान था राजनेतिक इस्तर पर उनको और बहेंजी मायावती जी को सरकार बनाने के लिए काफी प्रयास करने के बाब जूद ये एक राजनेतिक सुनियोजिक शड़न्त की तहत उनकी अत्या की गई थी क्योंकि उन्होंने बहन जी की जान भी बचाई थी और बहन जी की सरकार और भारती जनता प्रयास के गड़वन्दन की सरकार का प्लेटफारम भी उनकी त्यार किया था वो एक अद्दावन प्रदेश के नेता थे, राजनेतिक द्रश्टिकोंड सुम्का एक महत था, इसी कारण सुम्की हत्या की गई गई प्रत्क्रिया क्या है इस मोथ पर राजनेतिक छेत्र में जो लोग काम करते हैं, उनकी इस तरीके से निशल्स हत्या की जाएगी, आजीवन कारावस की सजाद दी गई थी, उसके साथ जो भी हुआ, वो ठीक हुआ, अध्या ग्युक्तों के साथ ऐसा ही होना चाहिए, सरकार को गटना को लेकर के सरकार को क्या करना चाहिए? कानून विवस्ता के मामले में वह सकता है कानून का राज है गुंडे प्रदेश छोड़ करके पलाएं कर गए हैं जो इस तरीके के कोख्यात पेशेवर अपरादियें उनके साथ यही होना चाहिए कि योगी आदे तनात को कुछ कहना चाहेंगे माने मुख्यमंत्री की कानून विवस्ता के मामले में काफी सकते हैं और कानून का ही उत्रपदेश में राज है और रहे